Assalamu alaikum, welcome to English Literature with Ayesha Noor and today we have the second part of the Scarlet Letter. Part one में हमने डिस्कस किए थे first three chapters and biography of the writer. अब हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर फोर से टिल द एंड और इसके अलावा हम प्लॉट और कैरेक्टर्स भी देखेंगे द Scarlet Letter के। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर फोर से जिसका नाम द इंटरव्यू है। अगर टाइटल जस्टिफिकेशन देखें तो इसमें दो जो कैरेक्टर्स हैं हमारे पास हेस्टर प्राइन और रॉजर चिलिंगवर्थ उसका हस्बैंड उन दोनों के दरमियान कन्वर्जेशन हो रही है। वो दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं, लेकिन उन दोनों के अलावा और रीडर के सिवा किसी को मालूम नहीं है कि वो आपस में किस तरह की बात कर रहे हैं या वो हस्बैंड वाइफ हैं, अभी तक ये रिवील नहीं हुआ। सो, क्योंकि ये दो लोगों के दरमियान कन्वर्जेशन है, बात है, इसलिए इसे द इंटरव्यू का नाम दिया गया है। इसमें एक पर्सन क्वेश्चंस भी कर रहा है जिसके आंसर और इसी तरह हेस्टर भी कुछ क्वेश्चन करती है जिसके वो आंसर देता है। So this is a kind of interview. So extra titles देखें, alternate titles. So arrival arrival of stranger, a silent exchange and the unseen observer are the alternate titles. इसमें अगर हम देखें कि मेन इवेंट्स कौन कौन से हुए इस चैप्टर में।
सबसे पहले हमारे पास है प्राइवेट कन्वर्सेशन। सीक्रेट कन्वर्सेशन हो रही है हेस्टर और चिलिंगवर्थ के दरमियान, जहाँ पे वो कोशिश करता है कि हेस्टर से वो पर्ल के फादर का नाम पूछे, क्योंकि अब उसका ये मोटिव था, हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि उसने पर्ल के फादर से बदला लेना है, रिवेंज लेना है इस चीज़ का कि उसने हेस्टर प्राइन यानी रॉजर चिलिंगवर्थ की वाइफ के साथ एडल्ट्री का सिन कमिट किया। अब वो कोशिश कर रहा है कि उसे पर्ल के फादर का पता मिल जाए, लेकिन हेस्टर सीक्रेसी कायम रखती है और वो पर्ल के फादर का नाम नहीं बताती। अब यहाँ पे चिलिंगवर्थ को कुछ इस तरह से कैलकुले पोर्ट्रे किया गया है कि he is a calculating person, वो मैनिपुलेटिव है और वो मुसलसल कैलकुलेशंस कर रहा है अपने माइंड में कि किस तरह उसने हेस्टर को मैनिपुलेट करना है। और इसके बाद हम फर्दर देखेंगे कि वो किस तरह आर्थर डिमसडेल को भी मैनिपुलेट करता है। उसके बाद है inner strengths of Hester. Hester's commitment to bear the burden of sin, inner strength and protecting his father of her child are qualities of Hester highlighted in this chapter. तो इस चैप्टर में हमें हेस्टर के कमिटमेंट के बारे में बताया गया कि उसने सिन कर लिया, उसके बावजूद वो कमिटेड है उस बंदे के साथ और वो अभी तक नाम नहीं ले रही आर्थर डिमसडेल का। इसके अलावा वो अपनी बेटी को भी प्रोटेक्ट कर रही है जो कि उसकी लॉयलिटी और सेल्फलेसनेस को शो करते हैं। कंक्लूजन देखें, so this chapter deepens the conflict और tension between Hester and Chillingworth.
Next हमारे पास है चैप्टर नंबर फाइव, टाइटल है हेस्टर एट हर नीडल। अब नीडल को अगर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ तो हेस्टर का स्किल है उसके पास, she is good in embroidery. वो ड्रेसेस पे, ग्लव्स पे डिफरेंट किस्म की एम्ब्रॉयडरी करती है, जो कि उसका बहुत फेमस स्किल है पूरे टाउन में, जो मिनिस्टर्स के वाइफ्स हैं और
जो क्रीम ऑफ द सोसाइटी है वो वेयर करते हैं हीस्टर के एम्ब्रॉयडर्ड ड्रेसेस। उसके बाद अब Hester at her needle, like उसको पूरी सोसाइटी में सिनर डिक्लेयर किया गया है, लेकिन अभी भी उसके पास एक स्किल मौजूद है उसका, जो कि उसका एम्ब्रॉयडरी वर्क है, यानी उसकी नीडल स्किल है। तो इसका अल्टरनेट टाइटल है the artistry and isolated world of Hester. अब हीस्टर को सोसाइटी से अलग कर दिया गया है, वो आइसोलेट रह रही है उस कॉलोनी के बाहर एक जंगल के साथ, और अब उसने गले में वो scarlet letter ए भी for the life time wear कर रखा है। इसके बाद हमारे पास सोसाइटी का थीम है कि सोसाइटी में एक र्यूमर, एक अफवाह फैल जाती है कि पर्ल की नेचर को देखते हुए, क्योंकि उसे फॉरेस्ट बहुत पसंद है, उसकी अपब्रिंगिंग जिस माहौल में हुई है वो उसे जगह पसंद है और वो बहुत क्यूरियस चाइल्ड है, और इस हवाले से एक र्यूमर फैल जाती है सोसाइटी में कि she might be a product of devil. Hester Prynne का कनेक्शन जो है वो किसी डेविल के साथ रहा होगा, जिसका रिज़ल्ट जो है वो पर्ल है, जिसमें सुपर नेचुरल किस्म की आदतें या क्वालिटीज़ मौजूद हैं। इसके अलावा मदरहुड और कॉम्प्लेक्स फीलिंग्स ऑफ हीस्टर के बारे में इस, इस चैप्टर में एक थीम है कि हीस्टर कभी कभार बहुत थक जाती है अपनी बेटी से, इस, इस सेंस में कि सोसाइटी उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर दे रही है, सोसाइटी उसे एक्सेप्ट नहीं कर रही। वो थक भी जाती है, लेकिन फिर उसकी जो मदरहुड फीलिंग्स हैं वो ज़्यादा डोमिनेट कर जाती हैं इस टायर्डनेस को। सो एक किस्म का कॉम्प्लेक्सिटी क्रिएट हो जाता है। उसके बाद सिंबल्स हैं इस चैप्टर में, पर्ल और ब्रूक दो सिंबल्स यूज़ हुए हैं। Pearl is symbolized as elf child, a child of nature and living embodiment of Hester sin, Hester के गुनाह की ज़िंदा मिसाल। उसके बाद ब्रूक है, ब्रूक स्ट्रिक्टनेस को शो कर रहा है, फिर से harsh judgments of society. And here Brook act like boundary between Puritan world and the forest. Next we have chapter number 7, the Governor's Hall. Alternate titles would be Hall of Authority, Power in the Governor's Chamber, Decisions in the Hall, and Pearl's Custody. Emblem of her deathless sin, Little Man in a Large Gown. Dimmesdale को कहा गया है little man in the large gown. So basically अगर गवर्नर्स हॉल का मैं आपको समरी बताऊँ शॉर्ट, तो इसमें यह है कि जो पर्ल थी हीस्टर की बेटी, उसकी कस्टडी के बारे में वहाँ पे डिसीजन लिया जा रहा था कि आया पर्ल की जो अपब्रिंगिंग है वो हीस्टर अच्छे तरीके से कर सकेगी क्योंकि वो एक सिनर है, तो क्या उसकी बेटी को उससे अलग कर दिया जाए या उसके पास रखा जाए। ये चैप्टर जब शुरू होता है तो हम देखते हैं कि हीस्टर ने कुछ एम्ब्रॉयडर्ड वर्क जो है किया होता है और वो देने जाती है गवर्नर्स हॉल में। वहाँ पे एक कुछ वीमेन होती हैं जिसका उसने काम किया होता है और वो जब वहाँ देने जाती है तो वहाँ गवर्नर्स हॉल में एक मीटिंग हो रही होती है इस बारे में कि कस्टडी पर्ल की किसके पास रहनी चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है chapter number 8, the elf child and the minister. इसके जो टाइटल्स होंगे Pearl's fateful encounter, Phlidon agony of Dimmesdale, bond in the moonlight. अब इसमें एल्फ चाइल्ड जो है वो ऑफ कोर्स पर्ल है और मिनिस्टर डिमसडेल है, यानी उसका फादर। तो जंगल में, फॉरेस्ट में थोड़ी बहुत उनकी मुलाकात भी होती है। बॉन्ड इन द मून लाइट का यही मतलब है कि वो रात के अंधेरे में अपनी बेटी से मिलता है। नेक्स्ट हमारे पास है the leech. So the leech जो टाइटल है इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट और इसकी सिग्निफिकेंस भी अक्सर पूछी जाती है। So leech is basically a parasite. Parasite वो होता है जो अपने होस्ट यानी अपने मेज़बान के जिस्म के ऊपर रहता है, वहाँ से खुराक हासिल करता है और इन रिज़ल्ट उस होस्ट को नुकसान पहुँचाता है, उसे पैरासाइट कहते हैं। सो जो लीच है वो अपने होस्ट का खून चूसती है और इन रिज़ल्ट अपने होस्ट से खुराक लेती है, यानी उसे नुकसान भी देती है। सो इसी तरह इस चैप्टर में हमारे पास लीच कौन है? इस पूरे नावल में डिमेसडेल होस्ट है और उसका लीच है उसका फिजिशियन यानी। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर नंबर टेन है the leech and his patient. फिर से तकरीबन इसमें themes वही हैं, लीच हमारे पास हस्बैंड है और जो पेशेंट है वो उसका लवर है हिस्टर का, Arthur Dimmesdale. So alternate titles होंगे ही healing wounds, physician's web of deceit, hiding scars. उसके बाद कोट बेस्ड टाइटल हैं wounded and broken heart, confession of a traumatic person, psychological turmoil, killing a man. So अब जो लीच है यानी जो रॉजर चिलिंगवर्थ है, he is trying to manipulate him.
रॉजर चिलिंगवर्थ जो है बज़ाहिर उसका ट्रीटमेंट कर रहा है, लेकिन एक्चुअली वो उसे साइकोलॉजिकली, मेंटली, फिज़िकली हर तरह से डिस्टर्ब कर रहा है मज़ीद।
वो आर्थर डिमसडेल को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है कि वो खुद बताए कि उसने कौन सा सिन किया है।
सो यहाँ पे लीच का किरदार निभाने के लिए हमारे पास है रॉजर चिलिंगवर्थ, जो कि पर्ल की जो मदर है हीस्टर उसके हस्बैंड है।
उसके बाद ये चीज़ उसको साइकोलॉजिकली टर्माइल का शिकार कर रही है और उसको इंटरनली डेट्रियोरेट कर रही है, किल कर रही है। नेक्स्ट हमारे पास है the interior of a heart. ये चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है, इसकी सिग्निफिकेंस भी पूछी जाती है। इसके अल्टरनेट टाइटल्स हैं inner turmoil of Dimmesdale, secret suffering of a minister and troubled soul. अब इनर ऑफ द हार्ट किसका है? आर्थर डिमसडेल का, क्योंकि उसे ये शर्मिंदगी है कि वो अपनी बेटी को एक्सेप्ट भी नहीं कर पा रहा, उसने जो सिन किया है उसकी सज़ा किसी और को मिल रही है और वो उस पनिशमेंट को डिवाइड भी नहीं कर पा रहा। उसके बाद है chapter twelve the minister's vigil. इसके अल्टरनेट टाइटल्स हैं night of redemption, vigil of the scarlet sin and awakening in the midnight. इसके बाद हमारे पास चैप्टर है thirteen another view of Hester, inner transformation of Hester, mother strength and beyond the scarlet letter. अब इसमें ये है कि हीस्टर एक तो एज अ सिनर प्रेजेंट की गई है, लेकिन अब वो एक माँ भी है, अब उसमें मैटरनल फीलिंग्स भी हैं, चाहे वो डिस्टर्ब हो, चाहे वो स्ट्रेस का शिकार हो सोसाइटी की वजह से, लेकिन still she is a mother and she has to take care of her daughter. So इस तरह अनदर व्यू हीस्टर का ये है that she is also a mother. उसकी जो मदर स्ट्रेंथ है वो सामने आती है कि वो अपनी बेटी को किस तरह से प्रोटेक्ट करती है, किस तरह से वो अपनी बेटी के अपब्रिंगिंग के लिए ख़ुद को फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कर रही है। नेक्स्ट हमारे पास है हीस्टर एंड द फिजिशियन। अब जो फिजिशियन यानी उसका हीस्टर का हस्बैंड है, He is trying to manipulate Hester, वो चाहता है कि हीस्टर खुद बता दे कि हु इज़ दैट पर्सन. इसके जो टाइटल्स होंगे confrontation, battle of secrets, manipulative blades. Manipulative शख्स कौन है यहाँ पे? ऑफ कोर्स जो फिजिशियन है। He is always trying to manipulate Hester and her lover Arthur Dimmesdale. और बैटल ऑफ सीक्रेट्स का टाइटल हमने अल्टरनेट इस वजह से रखा है क्योंकि सीक्रेट्स जो हैं वो हीस्टर के पास भी हैं, वो मिनिस्टर के पास भी हैं। नेक्स्ट हमारे पास है chapter number 15, Hester and Pearl. इस चैप्टर में मदर और डॉटर के रिलेशनशिप को बताया गया है कि किस तरह का उनका रिलेशन था। वो एक दूसरे से प्यार भी करती थी, वो एक दूसरे से क्वेश्चंस भी करती थी। पर्ल अपनी एग्जिस्टेंस के बारे में क्वेश्चन करती थी, अपने फादर के बारे में क्वेश्चंस करती थी। इसके अल्टरनेट टाइटल्स हैं solitude of mother and daughter, bond of Pearl and Hester and Pearl's unveiling. Quote है from the heavenly father, the deep calm of the heart flying in the lattice. So from the heavenly father किस तरह से कि जो सोसाइटी के लोग थे उनमें अफवाह फैल गई थी, वो लोग इस तरह की बातें कर रहे थे क्योंकि जो पर्ल है उसकी नेचर है वो फ्रेश को लाइक करती है, she is like a elf child. तो वो कहते हैं कि she might be product of some divine thing, of some devil. Next हमारे पास चैप्टर है चैप्टर नंबर 16 जिसमें अ फॉरेस्ट वॉक टाइटल है। अल्टरनेट टाइटल्स हैं journey into wilderness, secrets unfold and escapism. अब फॉरेस्ट वॉक में जो डिमस्डेल है वो फॉरेस्ट में आता है और वो पर्ल और हीस्टर के साथ मिलता है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर 17 है, जो हीस्टर की बेटी पर्ल है वो पहले आर्थर डिमस्डेल से अवॉइड करती है, वो उसके साथ घुलती मिलती नहीं है, लेकिन आफ्टर सम टाइम क्योंकि उनमें फादरली अफेक्शन होती है और उसमें अट्रैक्शन नेचुरली होती है क्योंकि वो बाप बेटी होते हैं, सो उनकी फ्रैंकनेस और फ्रेंडशिप हो जाती है। उसके बाद हमारे पास फर्दर डेवलपमेंट है नावल की, pastor and parishioner, the minister in maze, a flood of sunshine, the child at the brook side, the New England holiday. So अब इन पांच चैप्टर्स में क्या होता है बेसिकली कि कैरेक्टर डेवलपमेंट होती है। रफ्ता रफ्ता इस तरह होता है कि कई बार जो आर्थर डिमस्डेल है वो जंगल में रात के अंधेरे में उनसे मिलता है अपनी बेटी से और हीस्टर से। इसके अलावा अ फ्लड ऑफ सनशाइन में ये होता है कि पहाड़ का या कोई एक कोना होता है उस जंगल में, वहाँ पे पर्ल जो है वो ख्वाहिश ज़ाहिर करती है कि आर्थर और हीस्टर का हाथ पकड़ के वो सूरज की रोशनी में ठहरे उस जंगल में, उसे बहुत अच्छा लगता है वहाँ पे रुकना। लेकिन आर्थर जब उसका हाथ पकड़ता है और वो सोचता है कि उसे अब इस सनशाइन को फेस करना है तो वो घबरा जाता है और वो सोचता है कि अगर उसने इस सनशाइन में इसका हाथ पकड़ के अपनी बेटी का फेस किया इतनी सनशाइन को तो might be it might be possible कि उसका जो गुनाह है वो पूरी सोसाइटी को नज़र आ जाए, क्योंकि इंटरनली वो बहुत स्ट्रगल कर रहा होता है तो पहले ही वो मेंटली डिस्टर्ब होता है तो ये चीज़ उसे मज़ीद डिस्टर्ब कर देती है कि वो किस तरह वो बेटी जिसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा उसका हाथ पकड़ के सनशाइन में वो ठहरे। उसके बाद हमारे पास देन हमारे पास चैप्टर है द प्रोसेशन, ट्वेंटी थ्री है the revolution of the scarlet letter and the conclusion. अब इन चैप्टर्स में क्या होता है कि हम रेजोल्यूशन की तरफ जाते हैं, फाइनल स्टेप्स की तरफ जाते हैं। तो अब एंड स्टोरी का ये होता है कि at the day of elections Pearl अपनी माँ से पूछती है कि क्या आज मेरा फादर है पब्लिक में, क्या वो मेरा हाथ थामेगा जिस तरह जंगल में वो मेरा हाथ थामता है, वो मुझे एक्सेप्ट करता है, क्या वो पब्लिक के सामने मुझे एक्सेप्ट करेगा? तो हेस्टर कहती है I don't know, मुझे नहीं पता कि ऐसा होगा या नहीं होगा। कुछ ही देर बाद जब वो मिनिस्टर यानी आर्थर डिमसडेल वहाँ आता है पब्लिक में फॉर द सरमन और लीड करने लोगों को, क्योंकि वो मिनिस्टर है वहाँ का, तो वो पर्ल और हेस्टर के साथ चलता है और वहाँ पे वो हेस्टर पर्ल का हाथ भी थामता है और अपनी बेटी और लवर को एक्सेप्ट भी करता है। उसके बाद वो वो जो जगह थी स्कैफोल्ड शुरू में जहाँ पे हेस्टर को पनिश किया गया था, उसे पब्लिकली शेम किया गया था, उसी स्कैफोल्ड पे जाके आर्थर डिमसडेल अपना गुनाह एक्सेप्ट करता है। इसके बाद आर्थर डिमसडेल की डेथ हो जाती है। आर्थर डिमसडेल की डेथ के कुछ अरसे बाद जो हस्बैंड था हेस्टर का, रॉजर चिलिंगवर्थ, उसकी भी डेथ हो जाती है। पर्ल को अपने बाप की तरफ से एक अच्छी विरासत मिलती है, पर्ल की शादी हो जाती है और वो हैप्पीली रहती है और आफ्टर सम टाइम हेस्टर की भी डेथ हो जाती है। Next we have character map. Character map में हमारे पास रॉजर चिलिंगवर्थ है जो कि हस्बैंड है हेस्टर प्राइन का, आर्थर डिमसडेल है जो कि हेस्टर प्राइन का लवर है, उसके बाद हेस्टर प्राइन और आर्थर डिमसडेल की डॉटर है दैट इज़ पर्ल। तो कैरेक्टर मैप के बाद we have the plot. Plot plot में आप देख सकते हैं we have exposition, conflict, rising action, climax, falling action and resolution. For further understanding you can read all the details that are given in this plot. Thank you so much for watching my video. Don't forget to subscribe my channel and share this video with your friends.